अगर आप भी करना चाहते हो बालों को 10 गुने ग्रोथ, तो आज की रेमेडी आपके लिए बहुत ज़्यादा खास हो सकता है। तो आज की वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा और पूरा देखिएगा। तो चलिए इस आसान सी मेथड को, आसान से रेमेडी को हम बिना देर के शुरू करते हैं। तो hi friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए आज मैं आपसे एक ऐसी रेमेडी शेयर करूंगी जो आपके बालों को काफ़ी अच्छा ग्रोथ देगा। बालों का झड़ना, बालों का टूटना, बालों का गिरना ये कम करके बालों को काफ़ी अच्छी ग्रोथ में लाएगा। तो बाल अक्सर झड़ते हैं, बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, तो बालों को लेकर के हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। तो इस परेशानियों को निजात दिलाने के लिए आज की रेमेडी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा और ध्यान, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले ले लेंगे हम प्याज और उसे क्या करेंगे, छिलके को उतार लेंगे और उतारने के बाद इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे ताकि इसे ग्राइंड कर सके। तो जैसे कि हमने छोटे-छोटे इसे टुकड़े कर लिया है और अब हमें इसे क्या करना है, ग्राइंडर जार में डालना है। और ग्राइंडर जार में डालने के बाद इसे के एक स्मूथ सा पेस्ट जैसे कि इसकी रेडी करना है। तो इस तरह से अब हमें इसे क्या करना है कि इसमें अब जैसे कि इसे रख लिया है और रखने के बाद इसमें एक चीज़ हम ऐड करेंगे। तो वो क्या चीज़ है, तो चलिए मैं बताती हूँ आपको। इसमें बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, थोड़ा सा लगभग आपको पानी ऐड करना, चार से पाँच चम्मच लगभग इसे पानी इसमें ऐड करना है। इस तरह से क्या होगा कि आपके प्याज बहुत अच्छे तरह तरीके से ग्राइंड हो जाएगा और ये आपके बालों में अप्लाई करने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। इस तरह से आप देख सकते हो कि मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और इसे ला लिया है। बहुत ही अच्छी ग्रोथ के लिए प्याज का रस बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो इस तरह से इसे हमने बहुत अच्छे तरीके से जैसे कि पेस्ट बना लिया है और इसे अब हमें करना है कि छान लेनी है, किसी दूसरे बाउल में छन्नी से छान लेनी है। प्याज में सल्फर की मात्रा अधिक होने के कारण ये बालों का झड़ना, बालों का टूटना रोकता है, जिसके कारण बालों की एक अच्छी सी ग्रोथ होती है। तो बालों की अच्छी ग्रोथ के लिए प्याज का यूज़ ज़रूर करें। ये खान पान के साथ साथ जैसे कि बाहरी वातावरण और बाहरी खान पान के कारण बालों में झड़ना बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिस कारण बालों का बहुत ज़्यादा गिरना शुरू हो जाता है। इस तरह से इन सारे चीज़ों से बचने के लिए प्याज का रस आप ज़रूर यूज़ करना, बहुत ही अच्छी साबित होगी। तो आपको क्या करना है कि बहुत ही अच्छे तरीके से प्याज को जैसे कि इसमें रस को निकाल लेनी है। प्याज के रस को निकाल करके अब हमें इसे बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करना है, इसे अब हम कर देंगे साइड। तो सबसे पहले आप देख सकते हो कि मैंने प्याज के रस को बहुत ही आसान तरीके से निकाला है। आप भी ऐसी तरह से आप निकाल लेना, क्योंकि बहुत ही आसान और बहुत ही ईजिली तरीके से अपने प्याज के रस को निकालने के बताया है। अगर आप ग्रेज करके या फिर किसी भी तरह से और दूसरे तरीके से निकालते हैं तो इतनी अच्छी तरह से नहीं निकलती। तो अगला इसमें इंग्रेडिएंट्स जो फ्रेंड्स हम लेंगे वो लेंगे चावल। चूँकि आप चावल पर डे बनाते हो तो हर रोज़ आप जब चावल बनाते हो तो उसकी पानी को फेंक देते हो, चूँकि उसके पानी को बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, हमें चावल को ले लेना है। चावल कोई सा भी हो उसके चावल को पका लेना है। एक भगोने में चावल को पकाना है और पकाने के बाद क्या करना है कि उसकी जो पानी निकलती है ना चावल की, वो हमें ले लेना है। तो इस तरह से हमें चावल ले लेना है। दोपहर के टाइम होता है, हम हर रोज़ चावल बनाते हैं, वैसे ही हमें बना लेना है। आप जैसे भी बनाते हो वैसे ही बना लेना, अलग से बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रोज़ रोज़ हम चावल ज़रूर खाते हैं। तो चावल के दोपहर में बहुत सारे लोग पसंद करते हैं। तो जब आपके दोपहर में चावल बने तो आप ज़रा थोड़ा जिस दिन आप इसे यूज़ करो तो जल्दी बना लेना और बना करके इसके पानी को निकाल करके आप एक साइड कर लेना, इसे फेंकना बिल्कुल भी नहीं। तो आप देख सकते हो कि मैंने चावल को बनाया और बनाने के बाद उसके पानी को बिल्कुल भी नहीं फेंका था और इसे यूज़ में ला लिया हमने। तो आप देख सकते हो कि मैंने इसे निकाल लिया है और थोड़ी देर रखने के बाद इसे थोड़ा सा गहरा टाइप गहरा हो जाता है, जैसे थोड़ा ये पतला नहीं, ये मोटा टाइप का हो जाता है, जिससे बालों में अप्लाई करना बहुत आसान हो जाता है। इस तरह से एक दूसरा हम बाउल लेंगे और उसमें इसे लगभग हम सात आठ दस चम्मच लगभग हम ले लेंगे, जितना कि हमारे बालों में अप्लाई हो जाए। तो आप देख सकते हो कि मैं इसमें निकालूंगी लगभग आधी कटोरी, इसमें हम मैं ले लूँगी और लेने के बाद इसे रख लूँगी। तो आप देख सकते हो कि मैंने इसे आधी कटोरी ले लिया है और लेने के बाद इसमें अब हम जो अगला जो इंग्रेडिएंट्स में जो ऐड करेंगे वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो इस तरह से ले लेंगे। बालों की बहुत ही अच्छी ग्रोथ के लिए चावल का पानी बहुत ही अच्छा होता है। इसे जब भी आप यूज़ करो तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से यूज़ करना, यकीन मानिए बालों की बहुत ही अच्छी ग्रोथ होगी। तो इस तरह से चावल के पानी को आप अलग से बिल्कुल भी आपको नहीं पकाना है। चावल आपको दोपहर में चावल पका रहे हो उसी का पानी आपको रख लेना है। तो आप जल्दी उस दिन चावल बना लेना और अपने बालों में अप्लाई करना। इस तरह से हम बहुत ही अच्छे तरीके से इसे यूज़ करेंगे। इस तरह से ये हमारे बालों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और जो लोग भी इसे यूज़ किया यकीन मानिए उनके बालों को काफ़ी अच्छी ग्रोथ मिली है। लगातार इसे यूज़ करने से बालों की अच्छी ग्रोथ होती है। अगला जो इंग्रेडिएंट्स इसमें फ्रेंड्स जो डालेंगे वो भी बहुत ज़्यादा मस्त है, जैसे कि प्याज का जो रस हमने निकाला था, जो पहले ही मैंने आपको बताया था, चार तीन चार चम्मच पाँच चम्मच इस लगभग इसमें हम प्याज का रस डालेंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। दोनों चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। चूँकि आप देख सकते हो दोनों चीज़ों को मिक्स करने के बाद ये बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है और इसमें पता ही नहीं चल रहा है कि ये क्या है, क्योंकि ये दोनों का कलर मिलता जुलता है और ये काफ़ी अच्छी रेमेडी बन करके, पावरफुल रेमेडी बन करके तैयार हो चुकी है। तो दोनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और फिर हम इसे अब अप्लाई करेंगे। तो अप्लाई आपको जैसे कि दोपहर के टाइम में आप कर लेना, एक से दो घंटे तक लगभग अपने बालों पे अप्लाई कर ले किए हुए रहने देना और रहने के बाद बाद में एक दो घंटे बाद आप इसे ठंडे पानी से धो लेना, थोड़ा गुनगुने पानी से धो लेना। तो इस दोनों चीज़ें से ये अच्छी होगी। गुनगुने बहुत ज़्यादा गर्म पानी से बिल्कुल भी नहीं धोना, क्योंकि ठंड के टाइम में बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो गर्म पानी से नहाते हैं, तो बहुत ज़्यादा गर्म पानी से नहीं इनसे नहाना है। तो आपको अब जैसे कि थोड़ा सा बालों में शाइनिंग लाने के लिए अब हमें क्या करना है कि थोड़ा सा नारियल का तेल भी डाल देना है, क्योंकि आप इसे डालो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन इसे डालने के बाद आपके बालों में अच्छी शाइन आ जाएगी। तो स्किप करना चाहो तो स्किप कर सकते हो या फिर लगाना चाहो तो आप रख भी सकते हो, बहुत हेल्दी होगा, बहुत ही यूज़फुल है नारियल का तेल भी। तो इस तरह से एक चम्मच हम नारियल का तेल डालेंगे और डाल करके अपने बालों में इसे अप्लाई कर लेंगे।
तो नारियल तेल भी बालों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है, बहुत ही अमेजिंग सा रिजल्ट देता है। तो इस तरह से क्या करना, नारियल तेल एक से दो चम्मच लगभग रखना है और तीनों चीज़ों को जब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे फिर इसे आप जैसे भी इसे, जैसे कि आप सीरम बॉटल ले करके उससे भी आप अपने बालों में अप्लाई कर सकते हो, या फिर ऐसे भी अपने बालों में कॉटन की हेल्प से या किसी भी चीज़ की हेल्प से अपने बालों में अप्लाई कर सकते हो। हर तरीके से आपको जैसे भी सुविधा लगे अवेलेबल, जैसे कि आपको जैसे फैसिलिटी लगे वैसे आप कर सकते हो, किसी और से भी अपने बालों में अप्लाई करवा सकते हो। इस तरह से फ्रेंड्स इसे अपने बालों में लगा लेना है और हफ्ते में दो से तीन बार इसे ज़रूर ट्राई करना है, ज़रूर लगाना है। रिज़ल्ट आपको मिलेगी, थोड़ा सा टाइम लगेगा, रिज़ल्ट बहुत ही अमेजिंग सी मिलेगी। तो इस तरह से आप चाहो तो कॉटन बॉल से भी आप यूज़ कर सकते हो। तो आप देख सकते हो मैंने किसी कॉटन बॉल भी ले लिया है और इसे भी हमने यूज़ करने का एक तरीका आपको बता दिया। आप जैसे भी जिस तरह से भी यूज़ करो काफ़ी अच्छी रिजल्ट मिलेगी। अमेजिंग से रिजल्ट पाने के लिए आप इस रेमेडी को हफ्ते में दो बार ज़रूर ट्राई करना और काफ़ी अच्छी रिजल्ट पाना। तो लास्ट में मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लेना ताकि कोई भी मेरी अगली वीडियो है तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुँचे। लास्ट में एक प्यारा सा कमेंट करना कि वीडियो कैसी लगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Bye bye, take care.